ए और बी से मिलकर बना यौगिक जो क्यूबिक क्रिस्टल है, क्यूबिक क्रिस्टल है, ठीक है, क्यूबिक क्रिस्टल है, ठीक है, जिसमें ए परमाणु के कोनों पर, ए क्या है, परमाणु के कोनों पर, और बी परमाणु के पिंड के, यानी कि परमाणु बी परमाणु पिंड के, यानी कि ऑब्जेक्ट के केंद्र में है, यानी कि एकदम बीच में है। तो यौगिक का सामान्य सूत्र क्या होगा? देखिए ए एटम का कंट्रीब्यूशन क्या होता है, टोटल ए ए का कंट्रीब्यूशन, टोटल एट एटम है तो इनका कंट्रीब्यूशन वन अपॉन एट होता है, तो टोटल एटम कितना हुआ, एक, मतलब ए केवल होगा। और बी कह रहा है ऑब्जेक्ट के अंदर, यानी पिंड के अंदर, तो बी की संख्या कितनी हो जाएगी, एक, मतलब ये भी सिर्फ एक। तो दोनों को मिला दिया जाए तो केमिकल फार्मूला कंपाउंड का क्या होगा, सामान्य सूत्र क्या होगा, ए बी होगा। तो ए बी ऑप्शन क्या होगा, ए बी। आगे देखिए, आयनिक ठोस है, आयनिक ठोस कौन कौन सा है, सोडियम क्लोराइड बिल्कुल आयनिक ठोस है, सीजियम क्लोराइड आयनिक ठोस है, रुबिडियम क्लोराइड आयनिक ठोस है, ऑल ऑफ these answer होगा, ठीक है। अगला क्या होगा, पी टाइप के डोपित अर्धचालकों की प्राप्ति करने में मिलाई गई अशुद्धि में संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है। देखिए पी टाइप में क्या होता है ना, ट्राईवैलेंट यानी कि त्रिसंयोजी, मतलब जिनकी संयोजकता तीन होती है, तो ये ट्राईवैलेंट एलिमेंट जैसे बोरॉन, एल्यूमिनियम है ना, गैलियम, इनको ना मिक्स किया जाता है डोपिंग करने के लिए, ठीक है। तो ट्राईवैलेंट का मतलब जिसका संयोजी इलेक्ट्रॉन कितना होता है, तीन। और पी के बाद अगर एन पूछ लेता, मान ले मान लीजिए एन पूछ लेता, तो एन टाइप में कहते ना कि ये पेंटावैलेंट, इसमें अशुद्धि के रूप में क्या मिला जाता है, कह रहा है चालकों को प्राप्त करने में मिलाई गई अशुद्धि में संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या, तो पी टाइप में तो तीन होगा, ऑप्शन कहाँ दिख रहा है, पहला ही ऑप्शन है। लेकिन अगर एन टाइप पूछ देता तो पेंटावैलेंट कहते, और पेंटावैलेंट का मतलब संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती, पांच होती। कितनी होती, पांच। तो पी टाइप में कितना, तीन, जिसकी मतलब जो अशुद्धि मिलाई जाएगी उसका संयोजी इलेक्ट्रॉन तीन, और एन टाइप में कितना होगा, पांच होगा। आगे बढ़िए, अगला है कि कौन फेरो चुंबकीय पदार्थ है? तो NaCl अभी हम लोग क्या पढ़े हैं? अभी हम लोग पढ़े हैं कि डायामैग्नेटिक होगा। कैसा होगा? डायामैग्नेटिक। और Fe3O4 फेरो चुंबकीय होगा यानी फेरोमैग्नेटिक, तो फेरोमैग्नेटिक बी ऑप्शन सही होगा। O2 कैसा होता है? O2 में पेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा, लेकिन फिर भी O2 और नियॉन दोनों पैरामैग्नेटिक नेचर के होते हैं। कैसा होता है? पैरा। और N2 में सात दूना चौदह यानी कि पेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो गया तो डाया होगा। कैसा होगा? डायामैग्नेटिक, यानी हिंदी में प्रतिचुंबकीय। फोटोग्राफिक प्लेट, फिल्म प्लेट में किसका आवश्यक घटक होता है? तो आप टेंथ क्लास में भी शायद पढ़ के आए हैं कि ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी में सिल्वर ब्रोमाइड का इस्तेमाल किया जाता है। तो ऑप्शन क्या होगा? बी, यानी फोटोग्राफिक कोई भी फिल्म प्लेट है उसमें सिल्वर ब्रोमाइड का होना एकदम आवश्यक है, उसके बिना वो अधूरा है। अब अगला क्वेश्चन है, रवा में जब इलेक्ट्रॉन ऋणायन द्वारा खाली स्थान में पकड़ लिया जाता है तब कौन सा दोष उत्पन्न होता है? एक रवा है और उसमें इलेक्ट्रॉन ऋणायन के द्वारा, किसके द्वारा? इलेक्ट्रॉन को किसके द्वारा? ऋणायन के द्वारा खाली स्थान में पकड़ लिया जाता है। तो ऐसे दोष को ना एफ सेंटर कहते हैं। क्या कहते हैं? एफ सेंटर। सी ऑप्शन सही होगा। एक अष्टफलक रिक्ति कितने गोलों से घिरी होती है? अष्टफलक हमेशा छह गोलों से घिरी होती है, ऑप्शन नंबर बी होगा। ठीक है, तो चलिए इसमें इतना ही रहने देते हैं। और इकतीस क्वेश्चन है, और भी आपको क्वेश्चन मिलते रहेंगे। इसका क्वेश्चन बैंक का एक अलग से वीडियो आपको रिकॉर्ड करके दे देंगे, तो नोट कर लीजिए। पहले तो आप इसको नोट कर लीजिए, है ना, और फिर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर यूज़फुल हो तो, और चैनल पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपके फ्रेंड्स होंगे तो उनके व्हाट्सएप ग्रुप वगैरह में, दो चार व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर शेयर करें, इससे एक पैसा आपका नहीं लगता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट ज़रूर करिएगा ये कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए।